कोरिया जिले के द्वारा धोरा टिक्रा मोड के पास मजदूरों से भरी एक पीकप वाहन पलट गए पीकप में 30 मजदूर सवार थे बताया जा रहा है कि पीकप में 100 से मजदूरों को भर कर लाया जा रहा था घटना में पीकप सावार कुछ लोगों को मामूली चोटे आई हैं वहन पलटने से वहाँ पर उपसी लोगों में अफरत अफरी का माहौल मच गया घटना के बाद सरकार के उस दावे की पोल खुल गई जिसमें सवारी डोने वाले माल वहकों के खिलाफ सक्त करवाही बरतने की बाद प्रशाशन कहती है बता दें कि माल वहकों में यात्रियों का परिवहन करना गैर कानूनी है और इस विशय पर गंभीरता दिखाते हुए यातायात विभाह को निर्देशित कर यातायात दिमों के पालन करने में मुस्तैदी लाने के लिए कहा गया था लेकिन फिर भी माल वहांकों के द्वारा लोगों को परिवहन करने का सिल्चिला अब तक नहीं थमा है